आपने पूछा एसे के बारे में और अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जो है ना हमारे जो उम्मीदवार हैं वो फेल हो जाते हैं। मेरा एसे के बारे में ये ख्याल है कि एसे एक आ, आ, वो चीज़ नहीं जो आप पढ़ के कोई सवाल अटेम्प्ट करते हैं, सिंपल क्वेश्चन आंसर अटेम्प्ट करते हैं, वो एसे नहीं है कि आपने कहाँ से पढ़ा और उनको इस तरीके से लिख लिया, ये एसे नहीं। एसे एक जेनर है, एसे एक आ, एक मीन्स जैसे स्टोरी लिखते हैं या जिस तरीके से आप एक शायरी लिखते हैं, तो इस तरीके से आपको बिल्कुल एक कंप्लीट जो है ना उनकी एक फ्रेमिंग आनी चाहिए। तो जिस स्टूडेंट में आ, सिर्फ नॉलेज मीन्स चीज़ों चीज़ें जो सिर्फ पढ़ते हैं, वो जो नॉलेज कैपेसिटी है वो अक्सर इस तरीके से समझते हैं कि एसे दूसरों के एसे लिखे हुए हैं या कहीं कोई अखबार से आर्टिकल लिख पढ़ करके उसको लिखें वो एसे बन जाता है। मेरे ख्याल में एसे इससे ऊपर है। जो ब्लूम लर्निंग टेक्सोनॉमी है उनकी जो फोर्थ और फिफ्थ लेवल है, एनालिटिकल और सिंथेटिक पावर है, सिंथेटिक स्टेप्स हैं। मीन्स एक आप नॉलेज जिसे हम कॉग्निशन कहते हैं, नॉलेज के बाद कॉम्प्रिहेंशन, कॉम्प्रिहेंशन के बाद जो है ना आप एनालाइज करते हैं, एनालाइज के बाद सिंथेसाइज करते सिंथेसाइज करते हैं। तो एसे जो है ना fall on that category, synthesis और एनालिसिस के जो है ना फॉर्म है। तो स्टूडेंट अक्सर जो है ना वो इसमें फेल हो जाते हैं। तो स्टूडेंट में चीज़ों को कंपेयर करने का जो है ना वो फ्रेम नहीं होता और उम्मीदवार जो है ना वो उनमें एनालिटिकल पावर नहीं होता, सिंथेटिक पावर नहीं होता। तो ये जो है ना चीज़ें अगर आप उसमें डालेंगे तो I I sure you will pass. Second, हर एक एसे की एक अपनी फ्रेमिंग है, अपनी स्ट्रक्चर्स होती है। आ, जैसे हमारे बॉडी की स्ट्रक्चर है तो उसके मुताबिक के कौन सी चीज़ कहाँ हमें लिखने का, मीन्स इंट्रोडक्शन में क्या होना चाहिए और आपके बैकग्राउंड में क्या होना चाहिए, और बैकग्राउंड के बाद आप कंपेयर करना कर रहे हैं तो कंपेयर में आप किससे कंपेयर कर रहे हैं कि वो एक दो डिफरेंट चीज़ें को कंपेयर कर रहे हैं या उनकी जो है ना कंपैरिजन में सैम्पलिंग आपकी ठीक है, और उस कंपैरिजन के बाद जो आप सोल्यूशन प्रपोज कर रहे हैं। अक्सर मीन्स हमने, मैं खुद भी ऐसे एनालाइज करता हूँ कि जो उन्होंने पैराग्राफ में चीज़ें कंपेयर करने की या जो उन्होंने थीसिस स्टेटमेंट बनाया, सोल्यूशन किसी और के होते हैं। तो मीन्स प्रॉब्लम और उनके जो सॉल्यूशंस हैं वो एक दूसरे से उन उनमें यकसानियत होना चाहिए। उनकी जो जो आप प्रॉब्लम रेज़ कर रहे हैं, जो हाइपोथेसिस उनका दे रहे हैं, उनका ही जो है ना आपको रिलेव जो ना रिलेवेंट चीज़ें होना चाहिए। और लास्ट में जो हम बड़ी गलती करते हैं वो कंक्लूड करते हैं। हमारे पास सब कुछ होता है लेकिन कंक्लूजन नहीं होता। और कंक्लूजन अक्सर स्टूडेंट का जो है ना इस तरीके से होता है कि उसके इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन में कोई फ़र्क नहीं होता। तो ये जो है ना अगर आप इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन में डिफ्रेंशिएट करते हैं और उनकी एसे के अंदर जो बॉडी है उसमें वाट, वाई, हाउ और इस तरीके से चीज़ों को आप मैनेज करते हैं तो आई I am sure आप पास होंगे। आ, और क्योंकि आगे जो चेकर है ना वो उनको एक स्ट्रक्चर्ड चीज़ चाहिए और अक्सर हम जो है ना इसमें फ़ेल हो जाते हैं कि स्ट्रक्चर्ड चीज़ देते हैं या नहीं देते, उनको एक बिल्कुल अच्छी जो है ना एक पेंटिंग बना के देते हैं या नहीं देते। अगर अच्छा उनको फ्रेम बना के देंगे तो वो आपको पास करेगा, नहीं देंगे तो अक्सर जो स्टोरी आप सुनते हैं वही स्टोरी होती है।